बस ये एक सरल अभ्यास करें अगर आप ऐसा करते हैं, तो आप एक सार्थक जीवन जीएंगे, मेरा विश्वास कीजिए अगर आप उस थिती में सोते हैं, तो आप बहुत अधिक समझदारी के साथ, बहुत अधिक उर्जा के साथ जागेंगे आम तौर पर भारत में कहा जाता है कि आपको अपना सिर उत्तर की ओर करके नहीं सोना चाहिए। जब दिमाग में खून का बहुत ज्यादा प्रवाह होता है तो आप शांती से सो नहीं सकते। चुम्बकी ये खिचाव के कारण उनमें ज्यादा खून बह रहा है। जब आप सीधे बैठे या खड़े होते हैं तो ऐसा नहीं होता। जिस पल आप लेटते हैं सिर पर ये खिचाव इतना मजबूत होता है कि धीरे धीरे खून दिमाग की ओर बढ़ने की कोशिश करता है। तो इससे बचना जरूरी है। ऐसा सिर्फ उत्तरी गोलार्थ में होता है। अगर आप ऑस्ट्रेलिया में हैं तो आपको अपना सिर्फ दक्षिन के ओर नहीं रखना चाहिए। भारत में आपको अपना सिर्फ उत्तर के ओर नहीं रखना चाहिए। आप इसे दूसरी किसी बूरे हूं इससे कोई फर्ट नहीं पड़ता आप अभी मर सकते हैं हाया ना बिस्तर पर लेटने से पहले अपने बिस्तर पर बैठें और सोचें कि अभी और यहीं आपकी मृत्यू होगी आपके पास जीने के लिए सिर्फ एक मिनिट है बस पीछे मुड़कर देखें कि आज आपने जो किया है क्या वो सार्थक था बस ये एक सरल अभ्यास करें और आप वाकई नहीं जानते कि मृत्यू कब आईगी मृत्यू बिस्तर पर होगी या अस्पताल में लेटे हुए होगी जब हर तरह की चीजें आपसे जुड़ी होगी कौन जानता है कि ये कैसे होगी पर रोज इस बात का आनंद लें कि आप अपनी मृत्यू शया पर बैठे हैं और पीछे मुड़कर देखते हैं कि आज जिस तरह से मैंने 24 घंटे जीए हैं क्या वो सार्थक था क्योंकि अब मैं मर रहा हूँ अगर आप ऐसा करते हैं तो आप एक सार्थक जीवन जीएंगे मिरा विश्वास कीजें तो रोज रात में आपको बिस्तर पर लेटने से पहले ये करना चाहिए अंतिम तीन मिनट जो कुछ भी आपने इकठा किया है शरीर, मन की चीजें, चीजें, छोटी चीजों को अंद क्योंकि तक्या बहुत महत्वपूर्ण है, तो आपका तक्या, आपके जूते, अगर आपके रिष्टे हैं, तो रिष्टे, जो कुछ भी आपने इकठा किया है, उसे एक तरफ रख कर सोएं अगर आप उस थिती में सोते हैं, तो आप बहुत अधिक समझदारी के साथ, बहुत अधिक उर्जा के साथ, जितनी आपने सोची होंगी, उससे कहीं अधिक संभावनाओं के साथ जागेंगे बस जीवन के रूप में सोएं, एक पुरुष के रूप में नहीं, एक महीला के रूप में नहीं, इसके या उसके रूप में नहीं, सब को जलक कर दीजिए ये बहुत आसान हो रहा है, बस सोने की साथना, कम से कम इतना तो आपको करना ही चाहिए झाल झाल